Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां मुफस्सिल थाना क्षेत्र के रहीमपुर रुदौली गांव में शराब पीकर हंगामा कर रहे एक युवक को मुफस्सिल थाना क्षेत्र में कार्यरत डायल नंबर 112 की टीम ने गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया। गिरफ्तार युवक की निशानदेही पर स्थानीय पुलिस ने शराब भी बरामद किया है। हालांकि गिरफ्तार युवक का कहना है कि पुलिस द्वारा बरामद किया गया शराब उसका नहीं है, बल्कि वह शराब उनके भाई का है, जो पुलिस को देखने के बाद फरार हो गया है। गिरफ्तार युवक की पहचान मुफस्सिल थाना क्षेत्र के रहीमपुर रुदौली गांव के वार्ड इकतालीस निवासी 40 वर्षीय गया सहनी के रूप में की गई है। उक्त मामले में पुलिस का बताना है कि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि रहीमपुर रुदौली गांव में बिहार सरकार द्वारा प्रतिबंधित विदेशी शराब का धड़ल्ले से कारोबार किया जा रहा है। जानकारी मिलने के बाद जब वह चिन्हित स्थल पर पहुंचे तो देखा कि एक युवक हंगामा कर रहा है, जिसे उन्होंने अपने गिरफ्त में ले लिया। गिरफ्तार युवक को देखने से प्रथम दृष्टया ऐसा लग रहा है जैसे उसने भी नशा कर रखा है। जब उससे पूछताछ की गई तो उसके द्वारा बताए गए स्थान से दो बोरा में रखा शराब भी बरामद किया गया है, जिसके बाद उसे भी गिरफ्तार कर मेडिकल जांच के बाद न्यायिक हिरासत में भेजने की तैयारी की जा रही है। वहीं इस संबंध में गिरफ्तार युवक का बताना है कि शराब का कारोबार वे नहीं उसका भाई करता है। जिस समय पुलिस आई थी वे भी वहीं पर था। पुलिस ने उससे शराब कहां पर रखा हुआ है बताने के लिए कहा, जिसके बाद उसने शराब रखने वाली जगह भी बता दिया और पुलिस ने वहां से शराब भी बरामद कर लिया। उसके बाद भी पुलिस उसे भी गिरफ्तार कर ले आई है, इसलिए वह गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम के खिलाफ माननीय न्यायालय में केस करेंगे। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
मेरा भाई धंधा करता है, मैं नहीं करता हूँ।
तो पुलिस आपको जबरदस्ती पकड़ा है।
और मुझे गिरफ्तार पुलिस किया है, चलो तू दिखाओ, मैं दिखा दिया।
हाँ। हाँ।
अब पुलिस देखते हुए मुझे भी अरेस्ट कर लिया, कहा तुम भी चलो बेटा।
तो इसके खिलाफ आप कहीं हाँ।
उसके खिलाफ मैं कोर्ट से केस करूंगा।
किस पर कीजिएगा कोर्ट पर केस?
पुलिस पर।
पुलिस पर।
हाँ, गया सर इकतालीस।